हर्याना की तीन सीटों पर नतीजे आ चुके हैं आपको बता दें बड़ी ख़बर हर्याना से आ रही है जा तीन सीटों के नतीजे सामने आ गए हैं और तीनों सीटों पर कॉंग्रेस पार्टी ने जीत दर्जगी है जी बड़ी ख़बर जो हर्याना से आ रही है नू सीट पर कॉंग्रेस अंपीद्वार जीद चुके है और कर्फ नतीज़ों आपको बता दे बढ़ी कहबर हृयानास से आ जाध़ीत घर्टेन से सेंट दर्टों पर कॉंग्रेस जीत कर लिये सहाथ ही और कोंग्रेस उम्मीद्वार जीतेubh कर सुन हे और के स्प तीन विधानसवा सीटों पर कॉंग्रेस ने जीद दर्ज की है नू सीट, कालावाली सीट और पंचकूला में कॉंग्रेस की उमीदवारों ने जीद दर्ज की है यह बड़ी ख़बर जो हरियाना से आ रही है आपको बता दे तीन सीटों पर जो नतीजे घोशित हुए हैं उनमें कॉंग्रेस ने जीत दर्ज की है ये बड़ी कबर जो आ रही है कालावाली सीट पंच्छकूला और नू सीट से कॉंग्रेस ने जीत दर्ज की है ये बड़ी कबर आपको बता दें अरियाना से आ रही है फिलाल लेकिन कॉ बहुमत के आखले से दूर दिख रही है, कॉंग्रेस 35 सीटों पर बड़त बनाये हुए है, बीजेपी 49 सीटों के साथ रुजानों में आगे दिख रही है, बीजेपी ने बहुमत का आखला भी पार कर लिया है, अन्य को 6 सीटे मिलती दिखाई दे रही है, लेकिन जो 3 सीटों कॉंग्रेस उम्मीदवारों ने जीत दर्ज की है, ये 3 सीटे, कालावाली सीट, नू सीट और पंचकूला में कॉंग्रेस ने जीत दर्ज की है, ये बड़ी खबर जो हर्याना से आ रही है, आपको बता दे, फिलाल हर्याना में 3 सीटों के नतीजे गोशित हुए है, उन 3 सी सीटों के नतीजे गोशित हुए है, उन 3 सीटों पर कॉंग्रेस उम्मीदवारों ने जीत दर्ज की है, कालावाली सीट, पंचकूला सीट और नू सीट पर कॉंग्रेस ने जीत दर्ज कर ली है, ये बड़ी खबर जो हर्याना से आ रही है, हर्याना में 3 सीटों के नतीजे तीन सीटों के नतीजे आ गए हैं तीनों सीटों पर कॉंग्रेस ने जीत डर्ज कर लिए आपको बता दे बड़ी कबर जो हर्याना से आ रही है तिलाल हर्याना में बीजेपी उननचास सीटों पर लीड कर रही है बीजेपी उननचास सीटों पर आगे चल रही है और कॉंग्र 35 सीटे पर आगे चल रहे हैं लेकिन जो अभी हर्याना की तीन सीटों पर जो नतीजे आए हैं उन pracy पर कॉंग्रेस ने जीत दर्ज कर ली है। आपको बता दें फिलाल कॉंग्रेस बहुमत के आकड़े जासे फिलाल दूर दिखाई में भाउमत का अंकड़ा है अरियाना में 46 का है फिलाल कॉंग्रेस अभी 35 पर आगे है अगर बहुमत का अंकड़ा पार करना है तो उन्हें 11 तीटो पर और अभी बड़त बनानी होगी ब आपको कॉंग्रेस ने तीन सीटों पर जित दर्ज कर ली है